लो पाइसीज, वेलकम टू आरे इंटले गाइडेंस, आई होप आप सब अच्छे होंगे, अपमें लाइफ में सब बढ़िया करेंगे और अपने ध्यान रखेंगे हूँ, आज फिर आपके लिए रीडिंग ले क्या आई हो, हम देखेंगे आपका मास्ट का मन्त कैसा रहने आपके लिए मास्ट कार्ड देखेंगे कि क्या है, मेडिटेशन पॉर पीस और सिरिंटी, तो हम देख लेते हैं यहाँ पर, आपके लिए हैं यहाँ पर मेडिटेशन, ओके, थोड़ा आउटर वोर्ट को इग्नोर करना है, और अपने साथ पीस मिंटेन करना है, थोड़ा अपने उपर ना स्ट्रिक्ट होना है, अपने आपको लेके तो अपने उपर तो अपने उपर तो अपने उपर तो अपना है कि नहीं, सहो चीजों को, आपको तफ बनाना है खुद को, तफ बनाना है खुद को, ठीक है, तफ बनाना है खुद को, एंड ऐसा हो सकते है कि बह वलत करने से बचना है आपके लिए, ठीक है, abundance भी दिख रही है, loyalties भी दिख रही है आपके लिए, कोई cancer person, कोई scorpio person भी हो सकता है आपके आस-पास, में भी उनकी energies आपको affect कर सकती है, आप Pisces हो, Pisces तो fish, fish water element तो ये आ नहीं थे, मुझे लगता है आपको, आप अपने life में इस समय पर peace बहुत ज़्यादा ठ्रैक कर रहे हो, peace, शाद इसकी कमी कहीं न कहीं आपको खली है, February में ज़रूर आपने कुछ ऐसी चीज़े में भी face की है, पर वो सुकून है न, वो आपको March के मन्त में मिलता दिखाई दे रहा है, लेट सी और क्या message है आपके लिए, ये आपका master card है, तो I think आपका, अगर career में कोई problem चला था, life में कोई problem चला था, तो सब जगाओं पर peace आता है, वो मुझे दिखाई दे रहा है, चुकि आपने energy से बहुत जगा डालने ही नहीं माले, वो आपको लगेगा कि मेरे मन की शांती मेरे लिए जादा important है, चीक है, आगे देख लेता है, door to romance, okay, maybe कोई cancer person हो सकता है, maybe कोई ऐसा person हो सकता है, जो बहुत ही जदा loyal है, और कोई ऐसा person भी हो सकता है, जो चीज़ों को बहुत slow आगे बढ़ा है, लेकिन यह person आप में interested होगा काफी, और एक long term relationship, long term commitment आपके तरफ आ सकती है, door to romance, wow, okay, maybe person Pisces ही हो, deceit, okay, okay, hmm, ऐसे लोगों से बच के रहना है, बड़ी red energies आपके लिए आई है, door to romance, and here again, deceit, मुझे, मैं इतना ही कहूंगी, okay, red flags, red flags से बच के रही है, फिलाल, लेकिन, यहां पर मुझे red flags कम दिखाई दे रहे, वो दिखाई दे रहे, कि ज़रूर कोई प्यार आपके जीवन में बाने माला है, बट यहां पैसा दिखाई दे रहे कि कुछ लोगों से बच के रहने की ज़रूरत है, चोकि, यहां पर भी red है, बेभी कुछ cancer kind of people से, लेकिन cancer इतने बुरे होते नहीं है, जो आपको hurt करेंगी हो, तो पहले ही दूसरों के बारे में सोचते हैं, बट ऐसे लोग हैं आपके आसपास, यह card मुझे दिखा रहा है, इस तरह के red kind of people हैं आपके आसपास, जिनसे आपको बच के रहना है, ठीक है, यह आपको देखना है, आपको लोग की energies देखनी है, वो आपको wipes पता चलेंगी, किन पर हम trust कर सकते हैं, यह दोनों ही red color के cards हैं, यहां पर red color के लोग भी हैं आसपास, ठीक है, कुछ ऐसे होंगे, जो सच में आपसे प्यार करने वाले आपके लोग होंगे, अनकुछ ऐसे लोग होंगे, जो धोका भी दे सकते हैं, तो यह सच में कहां लीजे, आपका exam है यहां पर, आप पहचाने लोगों को कि कौन आपका है, कौन आपका नहीं है, और यहां पर यह भी दिखाई दे रहा है, कि यह आप meditation करोगे, यह ऐसी चीज ना, जो आप लोग की wipes से ही खीच सकते हो, wipes से ही wipes मैच करके बता सकते हो, यह आपका person है, यह आपके तरह के लोग हैं, यह आपको दोका दे सकते हैं, यह चुकि आप यह पहचानी नहीं पाओगे, face से पहचानी नहीं पाओगे, चुकि यह players है, यह इनके तर कि इनकी बातों को observe करके ही पैचान सकते हैं कि कौन आपका अपना है कौन आपका अपना नहीं है तो बहुत जल्दी यह कोगी ट्रस्ट मत करना क्योंकि यह जो cancer है यह भी hidden है यह इस चीज के पीछे चुपा हुआ है ठीक है हम यहां पर cancer को बात नहीं करेंगे cancer को साइड कर उसमें cancer की कोई गलती नहीं है बट जो यहां इस card में दिख रहा है यह भी यहां पर hidden है तो मैं इतना ही कहूंगी कि थोड़ा सा बच के आपको रहना है ठीक है हम खामखा cancer को क्यों बीच मिला है cancer अच्छे होता है थाइसीज भी अच्छे होता है कुछ ऐसे लोग होते हैं अच्छे नहीं होते हैं मैं उनसे थोड़ा बच कि रहा है चाहिए okay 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 broken heart red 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 okay seven chakra मुझे लगता है कहीं न कहीं आपको सीज का अंदाजा पहले ही लग जाएगा जो person आपको हर्ट करेगा जो person आपको दिल के साथ खिलेगा उसका अंदाजा आपको पहले ही लग जाएगा देखिए कुछ लोग के लिए पहले से ही कहानिया आपे बता दी गई ह मार्च शुरूँने से पहले बहुत जादा मत विश्वास करना किसी पे लेकिन प्यार में बहुत ज़़ादा बहह मत जाना एक बात में बता दू में भी पोसन आपके लाइफ में है पर ये पोसन उस तरीके का ना हो कमिट्मेंट ना दे सॉलेट और बाद में आपका दिल भी दुख सकता है ये सिचुवेशन अलग-अलग भी हो सकती ज़रूरी नहीं है कि ये प्यार करने वाला परसन ही है जो आपको धोका दे ठीक है कुछ लोग के लिए रोमैंस आ रहा है येस पर कुछ लोग का दिल तूट सकता है वो भी किस वज़े से आप लोग ने किनी च इश्वास करे ऐसके आदम दिल्वत बढना ऐसे ही किसी को अपना मासूम दिल मद दे द है कोमल दिल मद दे देदेना एक वार्णिंग हैं मार्च के बज़े पहले से अगर जिनों ने एन रिडिन देख ली है उनके लिए उनको मिल गई है इसकता है जरूरी नहीं है कि ये ह person आके आपका दिल तोड़ दे, हो सकता कि कोई किम्ती चीज़ खो जाए, उससे दिल तूड़ जाए आपका, तो ये कुछ भी हो सकता है, बट आपको चौकनना रहना है and simple चौकनना रहना है, ठीक है आईए देखते हैं तिंकर, ओके, बहुत ज़्यादा पहले तो यहाँ पर जो लोग की जरुवत नहीं न, साफ करके निकाल दो, साफ करो, मार्च का महीना साफ सफाई का है भाई, अपनी लाइफ में जो लोग ऐसे हैं, जो डिसीट है दोका देते हैं, उनको साफ करके निकाल दो ठीक है, एक बात और अपने आप अकेले हो, इसका मलब यह नहीं कि अपने अकेलेपन का फाईदा उठाने दोगे दूसरे इंसान को, अगर वो दूसरे इंसान समझ गया कि आप लाइफ में कितने अकेले हो, या फिर आपने अपनी वीकनेस उसे बता दी, अपनी weakness बताने से बचना लोगों को पहली बात मार्च में लोग उसका फाइदा उठा सकते हैं, deceit के नीचे ही ये काड आया है, दूसरा हो सकता है कोई लोग आपको छोड़ की चले जहें और आपको ऐसा मैसूस हो कि आप अकेले हो कुछ लोग के लिए new life शुरूरी टूता है, तो उसकी healing हो सकती कोई new life आपकी शुरू हो सकती है ठीक है, इतना कौँगी ये अकेलापन दूर करने के लचकर में किसी गलत लोग के संगत में मत आ जाना ठीक है, किसी गलत लोग के संगत में मत आ जाना, इसके चारों तरफ भी कोई इंसान नहीं है, ठीक है ये भी है, यहाँ पर अकेले बैटके ही meditate कर रहा है, ये समय पर खुद को अंदर से strong tough बनाने का, मैंने जैसे की बोला ठीक है, tough बनाने का, चुकि कोई भी आके दिल तोड सकता है, सबसे पहला काड़ी आपका आगया था, तो अकेले पन का ये मतलब नहीं कि आप किसी भी भरोसा कर लोगे और दिल तोड़ने दोगे, ठीक है ये कमजोरी नहीं है अकेला होना, अकेला होना आपकी strength है, ठीक है ठीक है, ठीकर येस, आप बहुत ज़दा किनी बातों को लेके सोच सकते हो, अगर बहुत ज़दा सोच रहे हो, तो आपके लिए पहले ही काड़ा चुका है, meditation आपके लिए अच्छा है, आपको अपने सब peace maintain करना है, यहाँ पर peace maintain करना, मैं भी हो सकता, आप ही लोग शयद किसी और को अपने life में आने ही नहीं दोगे ठीक है, आप चाहोगे की नहीं की कोई life में आया आपके, क्योंकि आपका कोई past experience अच्छा नहीं रहा है, तो आप चाहोगे भी नहीं हो सकता, आप लोग की energies, कुछ अभी भी ऐसे ही है जो इस वीडियो पे आया है कि नहीं मुझे तो कोई नहीं चाहिए ही नहीं, अब तो मैं fed up हो चुका हूँ आप मैं थक चुकी हूँ इन सब चीजों से तो ये भी energies में आप में से काफे लोग हो सकते हूँ आप अखेले हो पर अंदर से कही न कई कोई कोई चाहते हूँ कि कोई आपके जीवन में आए और हो सकता ऐसा कोई मौका मिल जाए तो कही न कहीं आपको चौकनने रहना है बस मैं इतना कह रही हूँ बाकि आपके लिए कोई new life शुरू हो सकती बहुत लोग के लिए new life शुरू होते हूँ दिखाई दे रही है ठीक है वो सकते हैं यह period आपका खतम हो जाएगे रेच्छे मोर कार्ड देखेंगे जिससे में पता चलेगा कि आपके कार्ड क्या कहना चाह रहे है Pisces मैं आपका यह कार्ड देखेंगे काफी protective हो गई मैं नहीं चाहती मेरे कोई भी Pisces का दिल टूटे ठीक है इनसे दूर है ना red flags ठीक है आए यह देखते है higher self और यह meditation का कार्ड अपनी higher self से जोड़ो वो सकता है जब आपने आपसे बहुत सारे questions करोगे न तो भी आप question करके इन लोगों के behavior को जो आपके साथ अच्छे नहीं है इनके behavior को आप चेक कर पाओ और अपना answer खुद अपने अंदर से निकाल पाओ कि यह person ने तो आपके साथ ऐसा किया था या वैसे किया था किया उस लाइक है इस पर हम trust कर सकते है तो कहीं न कहीं आपके अंदर से खुद ही आवाज आएगी तो बाहर आपको किसी के answer की जरुवत भी ना पड़े अगर आपके अंदर से आप जुड़ रहे हो तो आपके अंदर से ही आपको आपका answer मिल जाएगा offerings okay let go कुछ लोगो को आप let go करने वालो simple is that कुछ लोग के life में तो इसा दिख रहा है दिल तूटा था पर आप लोगो चीजों को let go कर रहे है और अपनी new life आगे बढ़ा रहे हो simple ठीक है अब यहाँ मुझे कुछ devil की energy भी दिख रही है बहुत हो समझ कि आप उस love relationship में जाओगे जल्दबाजी नहीं करोगे क्योंकि maybe कोई past में भी आपका कोई heartbreak हुआ है और यहाँ पे आपके लिए अच्छा है oh my god channel मुझे तो आपका card ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके लिए तो यह एक mantra है इंसानों से बैतर तो जानवर है sorry to say but सच में इंसानों से बैतर तो जानवर है क्योंकि कम से कम वो loyal तो रहते है at least वो किसी के साथ जुड़ते है तो वो truly जुड़ते तो है इन्हें खेल तो खेलना नहीं आता ना कहीं oh my god इस इन्सान के भी चारो तरफ animals है मुझे लगता है कि आप animals से दोस्ती कर लो लेकिन इन्सानों से दोस्ती मत करो मार्ज के मन्थ में my god आप कोई pet रख सकते हो या आपको heal करने में और help करेगा आपको आगे बढ़ने में कभी कभी जब हम किसी pet को रखते हैं तो उसकी traits हमारे अंदर भी आते हैं या पर हम ऐसे ही कोई pet को लेके आते हैं जिससे हमारे traits match कर रहे होते हैं तो ऐसा भी कुछ हो सकता है आपके साथ आए देखते हैं ठीज को let go करना and one more thing अगर किसी ने आपके साथ गलत किया है कोई अगर आपको यहाँ पे hurt करने वाला है यह है यहाँ पे justice का justice definitely होगा ठीख है किसी ने अगर आपके साथ गलत किया है आपको धोका देगा उसको भी बराबर से उसको मिलेगा तो आपको परिशान होने की जरुवत ही नहीं है आपके लिए बहुत ही अच्छा है connection with animals मैं क्या बोलूँ जाए जहां पे आपको dogs मिले खुब सारे cute dogs मिलें आपको वहां पे आप visit करो zoo जाओ animals के साथ connect करो यार क्या बोलूँ मैं इसके बारे में तर्टल आप चाहो तो अपने लिए तर्टल लेके आ सकते हो आप fish पाल सकते हो आप अल्यडी पाइसीस हो आपके लिए अच्छा होगा connect करना अनिमल से politics तो ऐसे लोगों से दूर politics से दूर two-faced people आपको उनका चैरा नजर आ जाएगा मार्च में अगर नहीं नजर आया है तो past life कुछ तो past life connection से आप मिलने वाले हो या फिर में भी कुछ past life से आपके life में वापस आने वाला है sorry sorry वापस आने वाला है यहाँ पर past life कोई connection रहा है आपका प्यार का वो आपके life में वापस आने वाला है कुछ तो past life connection है यहाँ पर उन लोगों से मिलने वाले हो या इन्हों आपने कुछ इनके साथ किया था पास लाइफ में अब आपको ज़्यादा दुख नहीं होगा भी आपने इनके साथ पास लाइफ में कुछ किया था तो अब यह आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं कार में कुछ पास लाइफ का कुछ केनेक्शन रहा है ठीक अब ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा कि यह हमने भी तो किया था दफू न्यू बिग्निंग्स ओके न्यू लाइफ है न्यू बिग्निंग्स है ट्रस करो इश्वर आपके साथ है अब ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा कि कोई बात नहीं हमने भी तो किया था चलिया यह देखते है डिस्टेंस हो सकता है आप में से काफी लोग ट्रावल करें यहां पर किसी का कम्मिनिकेशन आपको आ सकता है कोई लॉंग डिस्टेंस रिलेशन्शिप शुरू आपको किसी के साथ हो सकता है या आप जैसे किसी अपने से दूर जा रहे हूँ मतलब में भी ज़रूरी नहीं ऐसा फैमिली से भी कही न कही दूर जाते है ना रहने के लिए पढ़ाई करने के लिए बाहर जाते है जॉब करने के लिए बाहर जाते है तो ऐसा भी कुछ हो सकता है तेखें अब वहां पर सच में आपको अपनों की जवरत पड़े फैमिली रूम सी फैमिली में कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना पर सकता है मैरिज की बाते चल सकती है कुछ लोगों के लिए यहां पर फैमिली भी आ चुकी तो फैमिली से रिलिटेट कोई फैमिली में बहुत बड़ा इवेंट होने वाला हो सकता है यहां पर बॉटम रड़ेक पाथफेज बटरफ्लाइज आपको रास्ता दिखाया जाएगा आपके लिए रास्ते बनेंगे उसलों के लिए नियू लाइफ शुरू हो रही है नियू रास्ते नए पाथफेज नए रास्ते बनते लिख रहा है बहुत लंबी हो गई यह रीडिंग आपकी वो भी यह रिख फ्लाक्स के बज़े से नहीं तो मैं इतना लंबा है इसे खीशती नहीं सबसे लंबी मुझे रख रहा है पाइसीस की रीडिंग बन में है इनोवेशन कुछ न्यू ज़रूर ट्राइ करेंगे आप कुछ न्यू एक्टिविटीज यहां करेंगे मेभी न्यू लाइफ रिच्छिस मनी माइंडेट आप में से काफ़ी लोग मनी माइंडेट रहने वाले हैं सिर्फ पैसो के बारे में सोचेंगे यहां पर आपके लिए 1110 मतलब आप यह देख सकते हैं यह एंजल नंबर भी आप सर्च करोगे न 1110 इस पर भी आपको कुछ ना कुछ न मिलेगा कि आपके लिए क्या मैसेज है ठीक है अपने होम टाउन से बाहर या पहले से ही रह रह रहे हो तो बातल लग यह पर पैसो पर आपके लिए जादा धान आपके पैसो पर रहने वाला है न्यू क्रेटिव आइडियाज न्यू वेंचर अफ्रेश स्टार अफ्रेश लाइव देखा तो था कुछ तो है आपके लिए फ्रेश फ्रेश था हमाक तापके बेचांश पिसकली और मेंटली मेभी आप विकेशन पर जाने वाले हो आपके जाने वाले हो अपका दिल तोचरा है बड़ कहीं वो पॉस्पोर साथ है नोपके बना है जोगी नोपी बना है चुग इस यूरू होने वाला है Okay, यहाँ पर कौन है Getting together with friends तो अपने दोस्तों के साथ अच्छा समय बिताने वाले है सब अच्छा तो है भाई डरनी की क्या बात है बस थोड़ा सा चुकनना रहना है और कुछ नहीं रहना Maybe कोई past life है तो कोई past life connection आपके life में आने वाला है Marriage होने के chances hidden secret can harm you यही है वो politics वाले लोग यही है वो deceit करने वाले लोग तो यह बहुत ही close है आपके यह बहुत ही close है जिनको आपके secrets पता है यह कोई family में से भी हो सकता है I mean relatives में भी कोई हो सकता है या maybe आपके बहुत ज़दा close friend या आपके colleagues जिनको साथ आप अपनी बाते शेयर कर देते हो ध्यान से, ध्यान से कोई बहुत ही close one है दो cards चाहिए थे, let's see क्या है आपके लिए slowly but surely getting ahead a turtle की energy maybe turtle रखना आपके लिए अच्छा रहेगा great personal sorrow किसी बात पर आपका दिल दुख सकता है अपने देखा भी है यहाँ पर and let's see dissatisfaction with life यही बात है आपको में लाइफ से dissatisfaction होगा आपको लगो अगर मेरे लाइफ में को तो कुछ है ही नहीं मेरे लाइफ एक्दम बिकार है चिक है, पर अच्छा नहीं है यह आपका बस सुचना होगा उस समय के लिए जिसा में दिल दुखता है चिक, तो यह थी आपकी reading, Pisces, I really enjoyed your reading a lot चिक है, चिक है, बहुत mixed reading थी, बहुत अच्छा भी था बहुत ऐसा भी था कि, yes, चकनने रहना है, but बहुत ही बहुत ही fabulous थी, चिक है, I love it तो यह थी आपकी reading, आपको चुछ लगी है, लाइक कीज़ेगा, सब्सक्राइब में चाना पतक नहीं किया है, तो comment box में ज़रूर बताएगा, thank you for watching